उन्होंने बहुत ही सौहार्दपूर्ण वातावरण में चर्चा की, विषय को बहुत गंभीरता से समझा है और उन्होंने कहा है कि इस मामले में प्रधानमंत्री भी काफ़ी सीरियस है। हम सभी लोग इसमें वो स्वयं भी लक्ष्य दे रहे हैं और हम भी अब ध्यान देंगे।
नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। सभी EPS 95 pension धारकों की EPS pension को लेकर बहुत ही बड़ी खुशखबरी वित्त मंत्रालय से आपकी EPS pension को लेकर बहुत बड़ी खुशखबरी नई जारी। PENSION के प्रस्ताव पर हुआ बहुत बड़ा ऐलान, नया PENSION और नया नियम को लेकर यहाँ पर जानकारी मिली है महत्वपूर्ण की पूरे देश में होगा लागू। अठहत्तर लाख EPS 95 pension धारकों की PENSION की बढ़ोतरी को लेकर मिली अर्जेंट फाइनली बहुत बड़ी अपडेट। क्या अब पूरे देश में लागू की जाएगी PENSION EPS की बढ़ोतरी? PENSION के प्रस्ताव पर यानी कि अंतिम निर्णय बताया जा रहा है कि वित्त मंत्रालय का आपकी PENSION के प्रस्ताव पर क्या हुआ अंतिम फैसला, अब आपको PENSION फाइनली कितनी मिलेगी, तो सारी जानकारी को डिटेल से जानेंगे। वीडियो बिल्कुल आप ध्यान से अंत तक देखते रहिएगा। तो सारी जानकारी आज के इस वीडियो में डिटेल से जानेंगे। आपकी EPS pension जुड़ा ये बहुत बड़ा फैसला बताया जा रहा है कि EPS के PENSION धारक के अठहत्तर लाख उन सभी के लिए बहुत बड़ा यह तोहफा बताया जा रहा है, जिसमें कि राष्ट्रीय संघर्ष समिति एनएसी की जो मेहनत है पिछले काफी लंबे समय से जारी थी, एनएसी की मेहनत हुई सफल, यानी कि बहुत बड़ा आपके लिए अपडेट जारी हो चुका है वित्त मंत्रालय से आपकी PENSION EPS को लेकर PENSION के प्रस्ताव पर। तो सारी जानकारी को जानते हैं, उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इसी चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को दबा दे ताकि आपको आने वाली EPS pension से जुड़ी इस प्रकार की नई लेटेस्ट ताज़ा अपडेट होगी वो सबसे पहले मिलेगी। तो यहाँ पर आपको बता दें कि PENSION धारकों की PENSION को लेकर जरूरी खबर सुप्रीम कोर्ट ने भी सुना दिया। PENSION को लेकर बहुत बड़ा फैसला, अब नया PENSION और नए नियम आपके लिए होने वाले हैं लागू। तो आखिर अब नई PENSION आपको मिलेगी कितनी? EPS 95 pension धारकों के PENSION के प्रस्ताव को लेकर यहाँ पर बताई जा रही जानकारी कि EPS के पेंशनर्स के हित में प्रस्ताव पास, कोर्ट से PENSION की बढ़ोतरी को लेकर हुआ बहुत बड़ा फैसला, PENSION की बढ़ोतरी की लिस्ट जारी, सरकार का हुआ अंतिम फैसला। तो ये जानकारी मीडिया रिपोर्ट के अनुसार अभी अभी की आ रही है, जिसमें कितनी PENSION की राशि बढ़ोतरी को लेकर बात की जा रही है। जो एक हज़ार रुपये की PENSION आपको मिलती है, क्या उसे एक हज़ार रुपये से बढ़ा करके सात हज़ार पाँच सौ रुपये किया जाएगा या फिर आठ हज़ार पाँच सौ रुपये या फिर नौ हज़ार रुपये की आपकी PENSION की लिमिट है जो तय की जाएगी। लेकिन यहाँ पर आपको बता दें कि इस तरह की जानकारी मिली है कि सरकार का अंतिम फैसला हुआ है, जिसके बाद सात हज़ार पाँच सौ रुपये की PENSION आपको मिलेगी। ऐसी जानकारी भी साथ में आ रही है कि सात हज़ार पाँच सौ रुपये की PENSION किन को मिलेगी। तो यहाँ पर EPS के अठहत्तर लाख है PENSION धारक, उन सभी को इसका लाभ मिलेगा। PENSION जो एक हज़ार रुपये की मिलती है उसके साथ में एक हज़ार रुपये की PENSION के साथ में DA मिलेगा और मेडिकल का लाभ भी मिलेगा और higher pension का फायदा भी आपको देखने को मिलेगा।
और यहाँ पर ये मांगे PENSION धारकों ने NAC की टीम के द्वारा वित्त मंत्रालय से मुलाकात में जो यानी कि मांगे की गई, अब इस मांग को लेकर यानी कि प्रस्ताव को लेकर जानकारी मिली है कि सरकार ने प्रस्ताव किया पास, लेकिन अभी आधिकारिक प्रस्ताव को लेकर जानकारी नहीं मिली है कि PENSION का प्रस्ताव पास हो चुका है, जिसके बाद सभी PENSION धारक उनको EPS की PENSION सात हज़ार पाँच सौ रुपये की मिलेगी या फिर नौ हज़ार रुपये की। फिलहाल इसको लेकर चर्चाएँ हो रही है, कंफर्म अभी तक नहीं हुआ है। अब आपको बता दें कि इसको लेकर अभी चर्चाएँ तेज हो चुकी हैं। तो EPS के अठहत्तर लाख PENSION धारक उनकी प्रमुख मांगों को लेकर NAC की टीम के द्वारा जो काफी लंबे समय से संघर्ष जारी था, अठहत्तर लाख PENSION धारकों की मांगों को देखते हुए समिति यानी कि पिछले सात आठ साल से संघर्ष करी है, जो कि एक हजार रुपये की PENSION को बढ़ा करके सात हजार पाँच सौ रुपये करने को लेकर मांग है। इसको लेकर समिति के प्रतिनिधियों ने हाल ही में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण से मुलाकात भी की और PENSION की बढ़ोतरी की मांगे जो कि वित्त मंत्री के समक्ष रखी और वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के द्वारा भी PENSION धारक उनको आश्वासन मिला है, जिसके बाद PENSION की बढ़ोतरी को लेकर यह जानकारी बताई जा रही है। EPS के अठहत्तर लाख PENSION धारक उनके लिए बहुत बड़ा तोहफा आने वाला है। यहाँ पर PENSION को लेकर न्यूनतम PENSION बढ़ाने को लेकर कोई फैसला नहीं अभी तक लिया गया है, लेकिन पेंशनर्स के जो है इनकी PENSION के हित में यानी कि कहे तो यहाँ पर अभी वेतन लिमिट और मिनिमम PENSION की बढ़ोतरी को लेकर तैयारियाँ चली है। श्रम मंत्री मनसुख मांडविया ने कहा कि कर्मचारी व संबंधित संगठन EPFO की PENSION योजना के तहत आने वाले PENSION भोगी उनको जनवरी से किसी भी बैंक या उसकी शाखा से PENSION ले सकेंगे। 2025 से उनको ये फायदा मिलेगा। देश भर में किसी भी शाखा से वो अपना PENSION धारक है वो अपना PENSION उठा सकता है और यहाँ पर किसी भी राज्य से किसी भी यानी कि बैंक या किसी संस्था से। तो यहाँ पर श्रम मंत्रालय की ओर से जारी बयान में कहा गया कि मांडविया ने ऑनलाइन पीएफ विड्रॉ प्रोसेस कैसे होगा। जैसा कि अगर बात करें तो बयान के मुताबिक सीपीपीएस देश भर में किसी भी बैंक या किसी भी शाखा के जरिए PENSION का वितरण आपके लिए संभव हो सकेगा। सीपीपीएस की मंजूरी जो कि EPFO के आधुनिकीकरण की दिशा में एक मजबूत कदम भी होगा। इसके तहत कर्मचारियों की PENSION योजना में PENSION है उसमें आपको बहुत अच्छा बेहतर फायदा मिलेगा। आप किसी भी बैंक या किसी भी शाखा से ये फायदा आप ले पाएँगे। तो EPS के अठहत्तर लाख PENSION धारक उनको इससे बड़ी सुविधा का फायदा भी मिलेगा। इसको लेकर PENSION धारक इंतजार भी कर रहे थे, उनको यहाँ पर बहुत बड़ा ये फायदा मिला है। साथ में कहा गया है कि EPFO को अपने सदस्य और PENSION भोगी की जरूरतों को ठीक से समझने की अधिक मजबूती, उत्तरदायी और प्रौद्योगिकी सक्षम संगठन के रूप में इनकी बदलने को लेकर ये प्रयास है बहुत अच्छा साबित होने वाला है। और यहाँ पर महत्वपूर्ण कदम है EPFO के द्वारा। तो सीपीपीएस से यानी कि EPFO के अठहत्तर लाख PENSION धारक उनको बहुत अच्छा फायदा मिलेगा। तो यहाँ पर अब बिना पूरे देश में किसी PENSION धारक है उसको अब इस यानी कि समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा कि वो कहीं से भी अपनी PENSION है वो सुनिश्चित करके ले सकता है। नई प्रणाली उन PENSION भोगियों की भी बड़ी सुविधा होगी जो कि सेवानिवृत्ति के बाद अपने घर नगर जाते हैं, तो उनको यह फायदा बहुत अच्छा होगा। तो EPS PENSION के सत्यापन के लिए शाखा जाने की भी अब आपको जरूरत नहीं होगी। तो EPFO की चल रही सी I T E S दो पॉइंट ज़ीरो वन के हिस्से के रूप में यह सेवा एक जनवरी 2025 से शुरू की जाएगी। अगले चरण में सी पी पी एस आधारित जो ए बी पी एस में बदलाव होगा और मंत्रालय ने यह कहा कि नई व्यवस्था पेंशन वितरण प्रक्रिया से महत्वपूर्ण बदलाव पेंशन धारकों के लिए होने वाला है, जिसके तहत EPFO के प्रत्येक क्षेत्रीय कार्यालय उनको तीन से चार बैंकों के साथ अलग से उनके समझौते करने पड़ते थे। तो इसमें कहा गया कि अब कर्मचारी को पेंशन योजना को पेंशन शुरू होने के समय सत्यापन के लिए शाखा में जाने की भी जरूरत नहीं होगी, साथ ही भुगतान भी जारी होते ही तुरंत उनके खाते में जमा कर दिया जाएगा। यानी कि यह बदलाव आप सभी पेंशन धारकों के लिए बहुत ही अच्छा साबित होने वाला है। तो केंद्रीकृत पेंशन भुगतान प्रणाली तो उसके अंदर EPFO के अठहत्तर लाख से ज़्यादा जो पेंशन धारक है उन सभी को उसका लाभ मिलेगा। और केंद्रीकृत पेंशन यानी कि अगर बात करें सीपीपीएस तो यहाँ पर पीपीएफ को एक कार्यालय से दूसरे कार्यालय में स्थानांतरित किए बिना पूरे देश में पेंशन का निर्बाध वितरण सुनिश्चित होगा। यह एक कर्मचारी पेंशन योजना की उन पेंशन भोगी के लिए एक बड़ी राहत होगी जो कि सेवानिवृत्ति के बाद अपने गृहनगर चले जाते हैं। यानी कि अब पेंशन धारक उनके लिए अगर कहे तो ये बदलाव है जो कि हुआ है, जो एक जनवरी से 2024 जो यानी कि पेंशन धारकों के लिए इस तरह कहे तो यहाँ पर बदलाव ये ऐलान हुआ था और 25 में से लागू किया जाएगा। यानी कि 2024 के अंदर यानी कि ये पेंशन धारक है उनके लिए फिलहाल अब ये ऐलान हो चुका है, अब एक जनवरी 2025 से लागू किया जाएगा। तो यहाँ पर पेंशन धारक उनके लिए बहुत अच्छा ये बदलाव साबित होने वाला है, जिसके माध्यम से पेंशन धारक है वो कहीं से भी अपनी पेंशन का फायदा उठा सकते हैं और ये फायदा आप किसी भी बैंक या किसी भी शाखा से ले सकते हैं। बात करें EPS मिनिमम पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर जो पेंशन धारकों की मांगे हैं, साथ में मेडिकल का लाभ है, higher pension है, तो उनको लेकर आखिर क्या फैसला होगा। तो फिलहाल इसको लेकर यानी कि जो केंद्र सरकार के अंदर और लोकसभा की बैठक हो या फिर कैबिनेट की बैठक हो, फिलहाल चर्चा हो रही है। और पेंशन धारक उनको आश्वासन मिलने के बाद पेंशन धारकों ने संघर्ष को वापस ले लिया था। पेंशन धारकों ने आंदोलन को लेकर चेतावनी दी थी, वो आंदोलन पेंशन धारकों ने वापस लिया है। अब वित्त मंत्रालय के आश्वासन के बाद पेंशन धारकों को उम्मीद है कि सरकार हमारी मांगों को पूरा करेगी, जो कि एक हज़ार रुपये की पेंशन की जगह सात हज़ार पाँच सौ रुपये की पेंशन और साथ में डीए दिया जाएगा। तो इस तरह के यानी कि पेंशन को लेकर फिलहाल ताज़ा मीडिया रिपोर्ट के अनुसार जानकारी बताई जाए, पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर मेडिकल के लाभ हो, higher pension हो या फिर मिनिमम पेंशन, इसको लेकर फिलहाल तैयारी की जा रही है। आधिकारिक घोषणा और पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर कोई फैसले के ऊपर मोहर अभी तक नहीं लगी है। तो यहाँ पर इस तरह की और नई ताज़ा अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को दबा दे ताकि नई वीडियो और ताज़ा अपडेट होगी वो सबसे पहले मिलेगी। तो एक और ऐसी नई ताज़ा जानकारी के साथ मिलेंगे।